हाय फ्रेंड्स, आप सबको मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम एक रसीला फल आम के बारे में कुछ जानने जा रहे हैं। आम को उसके रंग, रूप और स्वाद की वजह से ही सिर्फ फलों का राजा नहीं कहा जाता, वो ढेरों सारे न्यूट्रिएंट्स से भरा हुआ है। एक कप लगभग एक सौ पैंसठ ग्राम के आम के पल्प में निन्यानवे calories, one point four grams protein, twenty four seven grams carbohydrates, zero point six grams fat के साथ साथ vitamin C, vitamin A, vitamin B six, vitamin K, niacin, potassium, riboflavin, magnesium आदि मौजूद होते हैं। आम के ढेरों सारे फायदे हैं। पहला फायदा है पाचन प्रक्रिया को बेहतर बनाना। आम में अमाइलेज नाम का एक प्रकार का डाइजेस्टिव एंजाइम मौजूद है। यह एंजाइम कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स को शुगर जैसे कि ग्लूकोज और माल्टोज में तोड़ता है। और भी आम में अच्छे मात्रा में पानी और फाइबर होते हैं जो डाइजेशन को बेहतर बनाकर कॉन्स्टिपेशन से राहत देते हैं। दूसरा फायदा है आंखों को स्वस्थ रखने में मदद करना। आम में एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे कि ल्यूटिन, ज़ैंथिन और विटामिन ए होते हैं। ल्यूटिन और ज़ैंथिन आंखों को सूर्य के हानिकारक किरणों से बचाता है और विटामिन ए आंखों को हेल्दी रखने में मदद करता है। तीसरा फायदा है सुंदर त्वचा पाना। आम में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। विटामिन सी कोलेजन प्रोडक्शन में मदद करता है। कोलेजन त्वचा को हमेशा जवां और सुंदर बनाता है। चौथा फायदा है बालों को हेल्दी बनाना। आम में विटामिन ए होता है जो बालों को बढ़ने में और सीबम प्रोडक्शन में मदद करता है। ये दोनों ही बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। पांचवा फायदा है प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाना। आम antioxidants, vitamin A, vitamin C और फोलेट का बहुत अच्छा सोर्स है। यह सब प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाते हैं। छठा फायदा है दिल को स्वस्थ रखने में मदद करना। आम में मैग्नीशियम, पोटेशियम और मैंजीफेरिन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट्स होता है जो दिल को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। सातवां फायदा है वजन को कम करने में मदद करना। जब आम को आवश्यक मात्रा में खाया जाए तब वो वजन कम करने में मदद करता है, क्योंकि आम में पर्याप्त मात्रा में फाइबर होते हैं जो पेट को भरा हुआ महसूस करवाते हैं, जिससे आपको दूसरे खानों के प्रति आकर्षित नहीं होना पड़ता और आप कम खाते हैं। आठवां फायदा है कैंसर के खतरे को कम करना। आम में कैरोटिनॉइड्स, अस्कॉर्बिक एसिड, टेरोनॉइड्स और पॉलीफिनॉल्स आदि होते हैं, जिनमें एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज होते हैं जो कैंसर के खतरे को कम करता है, खास करके कोलन, प्रोस्टेट और ब्रेस्ट कैंसर आदि में।
नौवां फायदा है बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करना। आम में डाइटरी फाइबर, विटामिन सी और पेक्टिन आदि होते हैं जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं। दसवां फायदा है अनीमिया के खतरे को कम करना। आम आयरन का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है जो रेड ब्लड सेल्स को बढ़ाता है और भी इसमें विटामिन सी होता है जो आयरन को हमारे शरीर में अच्छे से अवशोषण करने में मदद करता है। हालांकि आम एक बहुत ही टेस्टी और फ़ायदेमंद वाला फल है, पर उसके कुछ नुकसान भी हैं, जैसे कि ज़रूरत से ज़्यादा आम का सेवन डायरिया या दस्त का कारण बन सकता है, इसलिए आवश्यक मात्रा में ही इसका सेवन कीजिए। नंबर टू, आम से कुछ लोगों को एलर्जी हो सकती है और उन्हें आँख और नाक से पानी बहने का अनुभव, सांस लेने में दिक्कत, पेट में दर्द और छींक आना आदि समस्या दिखाई दे सकती है। नंबर थ्री, ज़्यादा मात्रा में कच्चे आम या केरी ना खाएं क्योंकि इससे पाचन क्रिया में गड़बड़ी या पेट में दर्द हो सकता है। नंबर फोर, ज़्यादा आम खाने से वजन बढ़ सकता है क्योंकि इसमें ज़्यादा मात्रा में कैलोरीज होते हैं। नंबर फाइव, आम में ज़्यादा मात्रा में प्राकृतिक शर्करा होता है जो डायबिटीज़ मरीजों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, तो आवश्यक मात्रा में ही इसका सेवन कीजिए। नंबर सिक्स, समर सीजन में आम को जल्दी से पकाने के लिए आर्टिफिशियल रैपनिंग का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए कैल्शियम कार्बाइड नाम का एक तरह का केमिकल इस्तेमाल किया जाता है। यह केमिकल शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक है। कुछ देशों में यह बैन भी है। नंबर सेवन, जिन लोगों को आर्थराइटिस की समस्या है उन्हें कम मात्रा में ही आम का सेवन करना चाहिए। उम्मीद है आज की मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.